नमस्कार, मैं हूँ सत्यपाल और आप देख रहे हैं CWB Hindi News. मौसम अपडेट, Haryana सहित उत्तर भारत में मानसून ने फिर पकड़ी रफ्तार, इन राज्यों में येलो अलर्ट हुआ जारी। उत्तर भारत के पर्वतीय क्षेत्रों और मैदानी राज्यों राजस्थान, Haryana, एनसीआर, दिल्ली, उत्तर प्रदेश और पंजाब में एक बार फिर से मानसून सक्रिय हो गया है और अपनी लय में आ गया है, जिस कारण से पाँच से आठ अगस्त के दौरान कहीं कहीं हल्की, कहीं मध्यम और कुछ एक स्थानों पर भारी बारिश की संभावना बन रही है। भारतीय मौसम विभाग ने येलो अलर्ट जारी कर दिया है। नौ से बारह अगस्त के दौरान राजस्थान, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा और गुजरात में भारी बारिश देखने को मिल सकती है, जबकि Haryana के दक्षिणी हिस्सों और एनसीआर दिल्ली में भी इसका आंशिक प्रभाव देखने को मिलेगा। कथित संत रामपाल ने जमानत के लिए लगाई याचिका, हाईकोर्ट ने सरकार से मांगा कस्टडी सर्टिफिकेट। कथित संत रामपाल ने अपने खिलाफ बरवाला में 18 नवंबर 2014 में देश विरोधी गतिविधियों और आर्म्स एक्ट की धाराओं के तहत दर्ज मामले में नियमित जमानत दिए जाने की मांग को लेकर पंजाब एंड Haryana हाईकोर्ट में एक याचिका दायर की हुई है। मामले की सुनवाई के दौरान हाईकोर्ट ने Haryana सरकार को कस्टडी सर्टिफिकेट पेश करने का आदेश दिया है। इस पर सरकार ने कोर्ट से आग्रह किया कि उसे कस्टडी सर्टिफिकेट पेश करने के लिए कुछ समय दिया जाए। सरकार की मांग स्वीकार करते हुए कोर्ट ने सरकार को आठ सितंबर तक कस्टडी सर्टिफिकेट पेश करने का आदेश देते हुए मामले की सुनवाई स्थगित कर दी। इसके साथ ही रामपाल के खिलाफ दर्ज अन्य सभी मामलों की जानकारी भी मांगी हुई है। जमानत मिलते ही फील्ड में उतरे ओम प्रकाश चौटाला, बुजुर्गों की पेंशन काटने पर उठाए सवाल। Haryana के पूर्व मुख्यमंत्री एवं इनेलो सुप्रीमो ओम प्रकाश चौटाला जमानत मिलने के 16 घंटे के भीतर शुक्रवार को फील्ड में उतर गए। शुक्रवार को इनेलो पार्टी द्वारा प्रदेश के सभी जिला मुख्यालयों पर भाजपा जजपा सरकार द्वारा बुढ़ापा पेंशन काटे जाने के विरोध में प्रदर्शन कर उपायुक्तों को राज्यपाल के नाम ज्ञापन सौंपा गया। इनेलो सुप्रीमो ने कहा कि भाजपा गठबंधन सरकार ने बुजुर्गों को वायदा तो इक्यावन सौ रुपये सम्मान पेंशन देने का किया था, लेकिन अब जो मिल रहा है उसे भी काटकर ताऊ देवीलाल के सम्मान का अपमान कर रही है। उन्नीस सौ सतासी में जब बुढ़ापा पेंशन शुरू की गई थी तब किसी भी प्रकार की आय या फिर अन्य कोई भी शर्त नहीं रखी गई थी, लेकिन प्रदेश की भाजपा गठबंधन सरकार साजिश के तहत आय की आड़ में बुजुर्गों की सम्मान पेंशन काट रही है, जिसे कतई बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 अपडेट, भारतीय पहलवानों को दमदार आगाज, बजरंग और दीपक ने भरी जीत की हुंकार। कॉमनवेल्थ गेम्स 2022 में शुक्रवार को आठवें दिन कुश्ती प्रतियोगिता का आगाज हो गया। भारत की तरफ से धुरंधर पहलवान बजरंग पूनिया और दीपक पूनिया सबसे पहले मैट पर उतरे। उन्होंने शानदार जीत के साथ गेम्स में आगाज किया। भारतीय पहलवानों से जिस तरह की उम्मीद देश को थी, उन्होंने उस उम्मीद को बरकरार रखा। उन्होंने पुरुषों के पैंसठ किलोग्राम वर्ग में जीत के साथ शुरुआत की, जबकि दीपक ने छियासी किलोग्राम वर्ग में जीत दर्ज की। इंडिया के सुपरस्टार पहलवान बजरंग पूनिया ने अपना मुकाबला केवल तीन मिनट के अंदर जीत लिया। दीपक पूनिया ने अपना मुकाबला दस शून्य के अंतर से जीता। दीपक ने पुरुषों के फ्री स्टाइल छियासी किलोग्राम वर्ग में न्यूजीलैंड के पहलवान को मात देते हुए क्वार्टर फाइनल में अपनी जगह सुनिश्चित कर ली।
अब पंचकुला से खाटू श्याम के लिए जल्द शुरू होने वाली है रोडवेज बस सर्विस। Haryana के परिवहन मंत्री मूलचंद शर्मा ने कहा कि खाटू श्याम के लिए जल्द ही पंचकुला से बस सर्विस शुरू की जाएगी। इसके लिए पंचकुला के महाप्रबंधक को रूट व बस निर्धारित करने के निर्देश दे दिए हैं। उन्होंने कहा कि खाटू श्याम के लिए रोहतक और जींद से पहले ही बस सर्विस शुरू की जा चुकी है। परिवहन मंत्री ने कहा कि Haryana रोडवेज गरीब आदमी का जहाज है, इसमें आए दिन बड़ी संख्या में यात्री सफर करते हैं। उन्होंने कहा कि जल्द ही Haryana रोडवेज के बेड़े में पाँच सौ पचास इलेक्ट्रॉनिक बसों को भी शामिल किया जाएगा। Haryana में सेना की खुली भर्ती के लिए आवेदन शुरू, ऐसे करें ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन। Haryana के रोहतक जिले में स्थित राजीव गांधी खेल परिसर में होने वाली सेना की खुली भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन की प्रक्रिया 5 अगस्त से शुरू हो चुकी है। 3 सितंबर तक आप वेबसाइट पर ऑनलाइन आवेदन कर सकते हैं। सेना भर्ती कार्यालय द्वारा 28 नवंबर से 11 दिसंबर तक अग्निपथ योजना के तहत राजीव गांधी खेल परिसर में सेना की खुली भर्ती की जाएगी। इस भर्ती में रोहतक, झज्जर, सोनीपत व पानीपत के युवा हिस्सा ले सकेंगे। चारों जिलों से अग्निवीर जनरल ड्यूटी, अग्निवीर तकनीकी, अग्निवीर क्लार्क व स्टोर कीपर तकनीकी, अग्निवीर ट्रेडमैन दसवीं पास, अग्निवीर ट्रेडमैन आठवीं पास श्रेणियों में युवकों को भर्ती किया जाएगा। बढ़ती महंगाई के विरोध में कांग्रेस का प्रोटेस्ट, हुड्डा समेत कई कांग्रेसी नेता हिरासत में, दो गुटों में बटा नजर आया प्रदर्शन। बढ़ती महंगाई और खाद्य पदार्थों में जीएसटी के विरोध में Haryana कांग्रेस पूरे प्रदेश भर में धरना प्रदर्शन कर रही है। वहीं पुलिस ने भी प्रदर्शन को देखते हुए सुरक्षा के तगड़े बंदोबस्त किए हैं। प्रदर्शनों में पार्टी के विधायक और स्थानीय कार्यकर्ता शामिल हैं। वहीं चंडीगढ़ में पूर्व सीएम भूपेंद्र सिंह हुड्डा और चौधरी उदय भान के नेतृत्व में कांग्रेस ने प्रदर्शन जोरदार किया। कांग्रेस कार्यकर्ताओं के राजभवन घेराव के कारण पुलिस ने रास्ते में बैरिकेड लगाकर हुड्डा समेत कांग्रेस के तमाम वरिष्ठ नेताओं और विधायकों को हिरासत में ले लिया है। वहीं फतेहाबाद में शुक्रवार को बढ़ती महंगाई, बेरोजगारी और नशे के खिलाफ विरोध में कांग्रेस ने प्रदर्शन किया। कांग्रेस नेताओं ने लघु सचिवालय के बाहर धरना दिया। हालांकि इस धरने में कांग्रेस दो गुटों में बटी हुई नजर आई। दम तोड़ रही है प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना, किसानों का मोह हुआ भंग, जानिए इसके क्या है बड़े कारण। प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना में किसानों के साथ गड़बड़ झाले व भारी अनियमितताओं के चलते फतेहाबाद जिले में किसानों का फसल बीमा के प्रति मोह भंग होता जा रहा है। फतेहाबाद के साथ साथ पूरे Haryana में भी कुछ ऐसा ही हाल है। जिले के कुल एक लाख दस हजार किसान परिवारों में से इस बार मात्र सत्ताईस हजार किसान परिवारों ने ही प्रधानमंत्री फसल बीमा योजना के तहत अपना बीमा करवाया है। बता दें कि बीते वर्ष खरीफ की फसल में पैंतालीस हजार किसानों ने फसल बीमा करवाया था। फसल बीमा के प्रति किसानों का रुझान कम होने के कारण कृषि विभाग व सरकार की चिंता का बढ़ना स्वाभाविक है। फसल बीमा योजना में अधिकारियों द्वारा गड़बड़ करने और समय पर मुआवजा न मिलने के चलते किसानों ने फसल बीमा से किनारा करने का महत्वपूर्ण कारण माना जा रहा है। एमडीयू यानी महर्षि दयानंद विश्वविद्यालय ने परीक्षा तिथियों में किया बड़ा बदलाव। महर्षि दयानंद विश्वविद्यालय के बीए डीडीई दूसरे वर्ष की फ्रेश रीअपियर व इंप्रूवमेंट तथा बीए एडिशनल पाठ्यक्रम के पेपर अंग्रेजी कंपलसरी पेपर कोड बीए 2001 की परीक्षा की आयोजन तिथि में बदलाव किया गया है। परीक्षा नियंत्रक डॉक्टर बी एस सिंधु ने बताया कि बीए डीडीई दूसरे वर्ष की फ्रेश रीअपियर व इंप्रूवमेंट तथा बीए एडिशनल पाठ्यक्रम के पेपर अंग्रेजी कंपलसरी पेपर कोड बीए 2001 की परीक्षा अब 13 अगस्त को आयोजित की जाएगी। डॉक्टर सिंधु ने बताया कि उपरोक्त पेपर की परीक्षा के आयोजन समय व परीक्षा केंद्र में कोई बदलाव नहीं किया गया है, वे पहले वाले ही रहेंगे।
अग्निवीर भर्ती, अग्निवीर योजना के तहत सेना भर्ती के लिए तीन सितंबर तक करवा सकते हैं पंजीकरण। भारत सरकार की अग्निवीर स्कीम के तहत सेना में भर्ती के लिए Haryana के छह ज़िले, जिनमें कैथल, अंबाला, करनाल, कुरुक्षेत्र, यमुनानगर, पंचकुला और केंद्र शासित प्रदेश यानी चंडीगढ़ के लिए पंजीकरण पाँच अगस्त दो हज़ार बाईस से तीन सितंबर दो हज़ार बाईस तक होंगे तथा यह भर्ती खड़गा स्टेडियम अंबाला छावनी में पच्चीस अक्टूबर से ग्यारह नवंबर तक होगी। भर्ती दो चरणों में होगी, जिनमें महिला व पुरुष शामिल रहेंगे। यह भर्ती अग्निवीर जीडी सामान्य कर्तव्य, अग्निवीर तकनीकी, अग्निवीर लिपिक या स्टोर कीपर या तकनीकी और अग्निवीर ट्रेडमैन के लिए आयोजित की जाएगी। अग्निवीर तकनीकी रिक्तियों के लिए आईटीआई योग्य उम्मीदवारों को वरीयता यानी प्राथमिकता दी जाएगी। कॉलेजों में मिशन एडमिशन, विद्यार्थी अपना मोबाइल व ईमेल चेक करते रहें, दस्तावेज़ अपलोड नहीं हुए तो छात्र खुद करें अपडेट। यूजी में दाखिला लेने के लिए पोर्टल खुल चुका है और रोज़ाना विद्यार्थी अपना रजिस्ट्रेशन करवा रहे हैं। वहीं कॉलेज की वेरिफिकेशन कमेटी ने दस्तावेजों की जाँच शुरू कर दी है। अगर किसी विद्यार्थी ने कोई दस्तावेज़ फॉर्म भरते समय अपलोड नहीं किया है और फॉर्म में अंकित कर दिया है तो वेरिफिकेशन कमेटी ईमेल और मोबाइल पर मैसेज भेजकर उसे सूचित कर रही है, जिससे कि विद्यार्थी वह दस्तावेज़ अपलोड कर दे। इसलिए विद्यार्थी इस बात का ध्यान रखें कि अपना मोबाइल व ईमेल चेक करते रहें। इसके अलावा इस बार दाखिला के लिए फॉर्म में छात्रों ने पहला ऑप्शन जिस कॉलेज का भरा है, उसी कॉलेज में उनके दस्तावेजों की जाँच हो रही है। वहीं इस बार एडिट ऑप्शन कॉलेज प्रबंधन के पास है, जिसमें नाम, मोबाइल नंबर, स्पेलिंग सहित अन्य त्रुटियाँ बिना ऑब्जेक्शन भेजे ही ठीक की जा रही है। आठ अगस्त तक विद्यार्थी ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। रक्षाबंधन 2022 अब की बार रक्षाबंधन पर भद्रा का साया, इस शुभ मुहूर्त पर बांधे भाई की कलाई पर रक्षा सूत्र। सावन महीने की अंतिम तिथि पूर्णिमा को रक्षाबंधन मनाया जाता है। अब की बार रक्षाबंधन का त्योहार 11 अगस्त को है। इस दिन बहनें अपने भाइयों की कलाई पर राखी बांधती है और भाई भी रक्षा करने का वचन देते हैं। इस साल रक्षाबंधन पर पूरे दिन भद्रा का साया रहने वाला है। बता दें कि भद्रा के समय में कोई भी शुभ कार्य नहीं किया जाता। ज्योतिषियों द्वारा भी इस समय में रक्षा सूत्र न बांधने की सलाह दी जाती है। अब की बार सावन पूर्णिमा ग्यारह अगस्त की सुबह ग्यारह बजकर आठ मिनट पर शुरू होगी। पूर्णिमा अगले दिन 12 अगस्त की सुबह सात बजकर सोलह मिनट तक रहेगी। पंचांग भेद की वजह से कई क्षेत्रों में 12 अगस्त को भी रक्षाबंधन का पर्व मनाया जाएगा। सूर्य उदय से पूर्णिमा तिथि तीन मुहूर्त से भी कम समय तक रहेगी। इस वजह से रक्षाबंधन का पर्व ग्यारह अगस्त को मनाया जाना ज़्यादा शुभ रहेगा। ग्यारह अगस्त को दिन भर भद्रा रहने वाली है। इस दिन रात में आठ बजकर तीस मिनट से लेकर नौ बजकर पचपन मिनट तक चरका चौगड़िया रहने वाला है। इस समय में रक्षा सूत्र बांधना शुभ रहेगा। सावन महीने की पूर्णिमा पर सुबह स्नान करने के बाद देवी देवताओं की पूजा करें, पितरों का तर्पण करें। इस दिन रात को आठ बजकर तीस मिनट के बाद यानी साढ़े आठ बजे के बाद सूती रेशमी पीले कपड़े, सरसों, केसर, चंदन, चावल, दुर्वा और सिक्का रखकर राखी बांधें। इस रक्षाबंधन पर Haryana की बसों में महिलाओं के साथ पंद्रह साल तक के बच्चों का भी किराया माफ़।
इस साल रक्षाबंधन के त्योहार पर महिलाओं के लिए राहत भरी खबर है। उन्हें अपने भाइयों को राखी बांधने जाते समय बसों में किराया नहीं देना पड़ेगा। साथ ही इस बार पंद्रह साल के बच्चों का भी किराया नहीं देना पड़ेगा। यह आदेश 10 अगस्त को दोपहर बारह बजे से लागू होगा और 11 अगस्त को रात्रि बारह बजे तक रहेगा। यह सुविधा महिलाओं को स्टैंडर्ड व सामान्य दोनों बसों में मिलेगी, चाहे वह रोडवेज बस हो या फिर प्राइवेट बस। रक्षाबंधन को देखते हुए किसी भी महिला से किराया नहीं लिया जाएगा। अगर कोई परिचालक किराया लेता है तो उसकी सूचना संबंधित डिपो के रोडवेज अधिकारियों को दे। परिवहन विभाग ने इस बार महिलाओं के साथ साथ पंद्रह साल तक के बच्चे का भी किराया माफ करने का बड़ा फैसला लिया है। तेरह जिलों में भारी बारिश का अलर्ट। जयपुर में सुबह से बरसात, बांसवाड़ा में चार इंच पानी गिरा। अब चार से पाँच दिन एक्टिव रहेगा मानसून। पूर्वी राजस्थान में नया सर्कुलेटरी सिस्टम एक्टिव होने के साथ ही प्रदेश में तेज बारिश का दौर शुरू हो चुका है। पिछले 24 घंटे के दौरान बांसवाड़ा, झुंझुनू, नागौर, प्रतापगढ़ जिलों में अच्छा खासा पानी गिरा है। राजधानी जयपुर की बात करें तो शुक्रवार सुबह से ही कई जगहों पर जोरदार बारिश हुई है। अगले दो से तीन दिन के अंदर राज्य के कुछ हिस्सों में भारी बारिश हो सकती है। अगले चौबीस घंटे के दौरान राज्य के तेरह जिलों में तेज बारिश के आसार जताए गए हैं। जयपुर के अलावा राज्य में झुंझुनू, नागौर, प्रतापगढ़, राजसमंद, उदयपुर, कोटा, जैसलमेर, डूंगरपुर, चित्तौड़गढ़, भीलवाड़ा, बाड़मेर, बांसवाड़ा, अलवर और अजमेर जिले के कई हिस्सों में अच्छी बरसात हुई। राजस्थान के अलावा मध्य प्रदेश में हो रही अच्छी बरसात के कारण चंबल, काली सिंध नदियों में लगातार पानी आ रहा है। जिलेवार रिपोर्ट देखें तो राज्य के तैंतीस में से एक भी ऐसा जिला नहीं है जहाँ सामान्य से कम बारिश हुई हो। सबसे ज्यादा बरसात गंगानगर जिले में सामान्य से पिछहत्तर फीसदी ज्यादा बरसात अब तक हो चुकी है। अगले चौबीस घंटे की बात करें तो इस दौरान भरतपुर, बारां, अजमेर, भीलवाड़ा, बूंदी, कोटा, सवाईमाधोपुर, झालावाड़, जालोर, चित्तौड़गढ़, उदयपुर, प्रतापगढ़, राजसमंद जिलों में कहीं कहीं हल्की से मध्यम वर्षा होने की संभावना जताई गई है। वहीं 6 अगस्त को यानी आज अजमेर, बांसवाड़ा, बारां, बूंदी, चित्तौड़गढ़, कोटा, प्रतापगढ़, सिरोही, उदयपुर, बीकानेर, चूरू, जोधपुर, नागौर और पाली जिलों में कहीं कहीं अच्छी बारिश हो सकती है। दिल्ली पुलिस में हेड कांस्टेबल भर्ती परीक्षा 10 से 20 अक्टूबर तक 835 पदों पर होगी पोस्टिंग। कर्मचारी चयन आयोग यानी एसएससी ने दिल्ली पुलिस में हेड कांस्टेबल मिनिस्टेरियल भर्ती परीक्षा की तारीख जारी कर दी है। भर्ती के लिए कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम 10 अक्टूबर से शुरू होगी, जो कि 20 अक्टूबर तक चलेगी। इस भर्ती के लिए 16 जून 2022 तक आवेदन मांगे गए थे। दिल्ली पुलिस में हेड कांस्टेबल मिनिस्टेरियल के 835 पदों पर पोस्टिंग होगी। कुल 835 पदों में से पाँच सौ उनसठ पद मेल कैंडिडेट के लिए और दो सौ छिहत्तर पद फीमेल कैंडिडेट के लिए रिजर्व रहेंगे। पुरुषों में छप्पन वैकेंसी एक्स सर्विसमैन के लिए भी आरक्षित है। शेष 503 पद ओपन है। इन पदों के लिए आयु सीमा 18 से 25 साल रहेगी। इन पदों के लिए उम्मीदवारों को बारहवीं पास होना जरूरी है। इसके अलावा इंग्लिश में 30 शब्द प्रति मिनट की स्पीड से टाइपिंग आती हो या फिर हिंदी में 25 शब्द प्रति मिनट की स्पीड से टाइपिंग जरूरी है। सबसे पहले ऑनलाइन रिटन एग्जाम यानी सीबीटी होगी। इसमें सफल कैंडिडेट्स को फिजिकल एफिशिएंसी व स्टैंडर्ड टेस्ट यानी पीईटी व पीएमटी की देनी होगी। पीईटी व पीएमटी सिर्फ क्वालिफाइंग होगा। इसमें सफल उम्मीदवारों को कंप्यूटर पर टाइपिंग टेस्ट के लिए बुलाया जाएगा। ये टेस्ट 25 नवंबर 2022 को आयोजित होगा। आज खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए CWB Hindi News. नमस्कार।